हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल neelamfoodmasti में। दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं अंगूर से किशमिश। तो किशमिश बनाने के लिए यहाँ पर हमने आधा किलो अंगूर ले लिया है। मार्केट में अंगूर खूब आ रहे हैं, आप अंगूर ले आइए और किशमिश बनाइए मेरे तरीके से, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। एक साल आराम से आप स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल मार्केट जैसी किशमिश बनकर तैयार करेंगे। तो चलिए फटाफट शुरू कर लेते हैं किशमिश बनाना। तो यहाँ पर हमने आधा किलो अंगूर लिए हैं और इसको हम एक एक अंगूर को तोड़ लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और जो बेल आइकन होती है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। और ध्यान इतना रखना है कि आपको एक भी अंगूर ख़राब नहीं लेना है। एक भी ख़राब अगर अंगूर ले लिया तो सारी किशमिश हमारी ख़राब हो जाएगी, इसलिए अंगूर हमें बिल्कुल अच्छे लेने हैं, बिल्कुल एक भी ख़राब अंगूर का इस्तेमाल नहीं करना है। अब हम बारी है अंगूर को साफ़ करने की। जो अंगूर पर सफ़ेद वाइट कलर का पाउडर लगा रहता है, इसको हटाने के लिए हाथों से अच्छी तरीके से हमें अंगूर को रगड़ना है। और रगड़ने से होगा क्या, जो अंगूर होंगे हमारे चमकदार होंगे और साफ़ भी हो जाएंगे और जो पाउडर लगा होता है वो भी छूट जाएगा। फ्रेंड्स, आज हम किशमिश बनाने वाले हैं, बहुत ही आसान तरीका है, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, फुल वॉच करिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। अब हम अंगूर को धुल लेंगे। कम से कम हमें तीन चार पानी में अच्छी तरीके से अंगूर को धुल लेना है। फ्रेंड्स, आज जो हम kismis की किशमिश की जो रेसिपी है वो आपके साथ शेयर कर रहे हैं, तो सच मानिएगा आप बिल्कुल ऐसी किशमिश बना के तैयार करेंगे जैसे मार्केट में होती है, बिल्कुल मार्केट के जैसी। आप इसे एक साल आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो देखिए हमारे अंगूर भी अच्छी तरीके से धुल चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक गिलास पानी और, और इसके साथ में हम ऐड करेंगे एक चम्मच चीनी और ऐड करके इसे मिक्स कर देंगे हाथों से और इसे हमें दस से पंद्रह मिनट तक रेस्ट के लिए छोड़ देंगे, छोड़ देना है। इससे हमारे अंगूर का कलर बहुत ही अच्छा रहेगा। तो मिलते हैं दस से पंद्रह मिनट बाद। तो देखिए दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं, अंगूर भी अच्छे से हमारे भीग चुके हैं। अब इन अंगूरों को हम वापस दूसरे बर्तन में निकाल कर रख लेंगे। तो चलिए इसको हम दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो ये पसंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और जो घंटी होती है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा और कमेंट में अपने ज़िले का नाम ज़रूर बताइएगा, जिससे कि हमको भी पता चले आप हमारे वीडियो कहाँ से देखते हैं। तो देखिए हमने सारे अंगूर को निकाल लिया है और अब हम क्या करेंगे आगे आपको बताते हैं। हर एक स्टेप आपको अच्छी तरीके से हम बताएंगे, बस ध्यान से देखिएगा। अब हमें लेना है एक कॉटन का कपड़ा और सारे अंगूर को इसी तरह से फैला देना है और अच्छी तरीके से तरीके से इन अंगूरों को हमें पोंछ लेना है। ज़रा सा भी पानी नहीं रहना चाहिए। आप चाहें तो इसे लपेट कर दस दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ सकते हैं, जिससे कि जो पानी होगा अच्छी तरीके से सूख जाएगा। तो दस मिनट के लिए हम कपड़े में ही इसे छोड़ देते हैं और बाद में आपको दिखाते हैं। तो देखिए अंगूर अच्छी तरीके से हमारे सूख चुके हैं और इसे हम 10 मिनट के लिए छोड़ दी दिया था और अंगूर हमारे अच्छी तरीके से सूख चुके हैं, बिल्कुल भी पानी नहीं है। बस ध्यान इतना ही रखना है कि पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अगर थोड़ा सा पानी रह गया तो आपकी जो अंगूर से जो किशमिश बनेगी बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी और ख़राब भी जल्दी हो जाएगी, इसलिए पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। तो देखिए सारे अंगूर हम हमने सुखा लिए हैं और इन अंगूरों को हमें दूसरे बर्तन में निकाल कर रख लेना है। आप देख रहे हैं कि एक भी अंगूर गीला नहीं है, अच्छी तरीके से सूख चुका है। तो चलिए इसे हम एक बर्तन में निकाल कर रख लेते हैं। फ्रेंड्स बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा देखिएगा और अच्छे से समझिएगा और एक एक स्टेप को अच्छे से समझिएगा, तभी आपकी किशमिश अच्छी से बन पाएगी। इसलिए हम बार-बार बताते हैं कि हर एक स्टेप को हम अच्छे से आपको बताएंगे और समझाएंगे। तो देखिए दूसरे बर्तन में हमने निकाल कर रख लिया है। अब हम चलेंगे अगले प्रोसेस के लिए। तो देखिए गैस हमने जला ली है, उस पर हम रखेंगे कढ़ाई और कढ़ाई में डालेंगे हम लगभग एक ग्लास पानी। तो यहाँ पर हमने छोटा ही ग्लास लिया है, तो एक ग्लास हम पानी डाल देंगे। अगर आप कप से नाप करेंगे तो दो कप पानी हमें लगेगा और इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच चीनी। तो यहाँ पर हमने एक चम्मच चीनी का इस्तेमाल किया है। आप कहेंगे चीनी क्यों इस्तेमाल की है? चीनी से जो आ, हमारी किशमिश बनेगी बहुत ही अच्छी बनेगी और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। आप जैसा जैसे चाहें एक साल आराम से आप इसे खा सकते हैं। चलिए इसको बॉयल होने देते हैं। बॉयल होने के बाद आपको दिखाते हैं।
देखिए, पानी अच्छी तरीके से बॉयल हो चुका है। अब इसको हम हल्का सा मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हमें लेना है एक जाली वाला बर्तन। तो यहाँ पर हम ले लेंगे एक जाली वाला बर्तन। आ, ऐसा हमें ले लेना है इसी तरीके से। और इस जाली वाले बर्तन में हमें सारे अंगूर को डाल देना है। एक भी अंगूर आपस में एक के ऊपर नहीं होने चाहिए, अलग-अलग होने चाहिए। सारे अंगूर इसी में डाल देंगे और, और इसको हमें ढककर लगभग पाँच मिनट तक स्टीम करना है मीडियम गैस पर। तो कितना आसान है आप तो देख ही रहे हैं, बहुत ही आसान है किशमिश बनाना। तो इसे हम ढक देंगे और पाँच मिनट के बाद आपको दिखाते हैं। तो देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और जो हमारे अंगूर हैं अच्छे से स्टीम हो चुके हैं और कलर भी चेंज हो चुका है। आपको दिखाते हैं ये अंगूर और इस अंगूर में कितना अंतर है। जो स्टीम किया हुआ अंगूर एकदम पीला हो चुका है और जो हमने पहला, पहले से अंगूर रखा था वो ग्रीन ही है। तो इस अंगूर को हम निकाल लेंगे और निकालने के बाद इसे हमें एक कॉटन कपड़े पर बिछा दें, फैला देना है। तो हमने कॉटन कपड़ा बिछा लिया है। सारे अंगूर को हम इसी तरीके से फैला देंगे अलग-अलग। तो आपको बस ध्यान इतना रखना है कि अंगूर को डायरेक्ट धूप में बिल्कुल भी नहीं सुखाना है। धूप में अगर आप डायरेक्ट सुखाएंगे तो आपकी जो किशमिश होगी वो काली पड़ जाएगी, इसलिए आपको बस रोशनी में ही सुखाना है। तो घर की, घर में जो हल्की सी रोशनी आती हो वहीं पर आपको इस किशमिश को सुखाना है। लगभग हमें चार पाँच दिन लगेंगे किशमिश बनने में। तो चार पाँच दिन में ही हमारी किशमिश बनकर तैयार हो जाएगी। तो देखिए एक दिन हो चुका है, ऊपर से एकदम जो अंगूर है सिकुड़ने लगा है। तो इसे लगभग पाँच छः दिन लग जाएंगे किशमिश बनने में। तो चलिए पाँच छः दिन के बाद आपको हम दिखाएंगे किशमिश हमारी अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगी। तो देखिए किशमिश हमारी बनकर तैयार है, एकदम बढ़िया सी टेस्टी और रसीली। आप इसको ज़रूर बनाइएगा और ट्राई करिएगा।